Hello dear students and welcome to Magnet Brains मेरा नाम है रिशप सिंग परियार और मैं डील कर रहा हूँ NCRT एक्जेंपलर क्लास 9th केमिस्ट्री के साथ हमने MCQs को एक्जेंपलर के MCQs को Matter in our surrounding के complete कर लिया है Last lecture में हमने MCQs cover किये थे इस particular lecture में हम लोग short answer type questions को cover करेंगे और किस तरीके से answer को लिखना चाहिए कौन से points हम को उसमें add करने चाहिए जिससे हमें marks full में ले वो सारी चीज़ें हम आज के lecture में discuss करेंगे Magnet Brains kindergarten से लेके 12th class तक NCRTC BSC State Board और NTSC Olympiad के लिए 100% free में आपको सारे video lectures available कराता है और खास बात यह है कि Magnet Brains पे 2 या 3 वीडियोस देखने के बाद भी आपको कोई paid subscription नहीं लेना पड़ता नहीं कोई दूसरी fees पे करनी पड़ती है क्योंकि यहां सारी चीज़ें 100% free है वो भी quality content और quality teachers के साथ तो चलिए शुरू करते हैं matter in our surrounding के short answer type questions सबसे पहला a sample of water under study was found to boil at 102 degree celsius at normal temperature and pressure is the water pure will this water freeze at 0 degree celsius comment? देखिए 102 degree पे जो water है वो freeze 102 degree पे जो यह water है वो boil हो रहा है ठीक है? इसका जो boiling point है वो 102 degree है कि इसका एक sample है कोई भी water का उसका और temperature जो है वो 102 degree पे आगया pressure normal है जो normal pressure होता है वो ही है तो boiling point उपर कैसे जा रहा है यह तो 100 degree होना चाहिए मगर 102 जा रहा है कुछ तो गड़बड है यहाँ पे क्या हो सकता है कि water में कोई solute मिला हुआ हो सकता है हमने यह चीज़ पढ़ी है कि क्या होता है देखो boiling point कब आता है जब एक beaker में हमने पानी भरा हुआ है और देखो हमेशा atmosphere का जो pressure है वो तो लगता ही रहेगा यह atmosphere का pressure है जो लग रहा है ओके दिस इस ATM pressure सो जो atmosphere का pressure है वो लग रहा है अब क्या ऐसा होगा कि water का जो pressure है वो भी लगना चाहिए जब water का pressure atmosphere के pressure के बराबर हो जाएगा water का pressure मतलब vapors जो water के vapors निकल रहे हैं उनका pressure atmospheric pressure के बराबर हो जाएगा तो वो atmospheric pressure वो boil होने लगेगा और जब यह atmospheric pressure को यह नीचे वाला जो pressure है वो atmospheric pressure को जब overcome कर देगा तो वेपर्स के फार्म में निकलने लगेगा तो क्या होना चाहिए सबसे पहली चीज तो 100 डिग्री सेल्शियस पे 100 डिग्री सेल्शियस पे वाटर के पार्टिकल्स में इतनी एनर्जी आ जाती है कि वो बॉइल होना शुरू हो जाये और उसके बाद क्या होता है वो सीधा वेपर में अधनी इतनी एनर्जी आ चुकी होती है कि वह अब अब एट्मोस्फियर के प्रेशर को ओवरकम कर सकते हैं है ना तो अगर 100 डिग् बट बीच बीच में हो सकता है कि कुछ दूसरे पार्टिकल्स भी डले हुए हो जिनने वाटर के पार्टिकल्स की जगा घेर रखी हो यह सॉल्यूट हो सकता है मतलब कोई चीज डाली गई है पानी में अब इनके कारण जितना वेपर बनना चाहिए था उतना बन नहीं रहा है तो इसका मतलब क्या कि अब जितने वेपर यहां से टोटल बनने चाहिए थे उतने वेपर मेरे बन नहीं रहे हैं क्योंकि सॉल्यूट ने उन्हें ब्लॉक कर दिया है तो इन शॉर्ट सॉल्यूट के आने से अब मुझे और टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा ताकि मेरा पानी और वेपर दे जिससे वह अट्मास्फिरिक प्रेशर को ओवर्कम पड़ कर पाएं ठीक है तो बेसिकली जब आप यह चीज पढ़ोगे ना सॉल्यूट सॉल्वेंट वाली यह 12th क्लास में चैप्टर आता है सॉल्यूशन उस ताइम आप किमिस्ट्री में पढ़ेंग नहीं है और यह पानी 100 डिग्री पे है ना फ्रीज भी नहीं होगा चलिए आगे बढ़ते हैं चेक करते हैं आंसर देखते हैं मतलब impurities elevate the boiling point and lower the freezing point देखें impurities जो है वो boiling point को बढ़ा देते हैं freezing point को reduce कर देते हैं okay therefore a sample of water which boils at 102 degree celsius must freeze below 0 degree celsius जो 102 degree पे boil हो रहा है वो freeze भी 0 degree से नीचे होगा चलिए आगे बढ़ते हैं next question की तरफ a student heats a beaker containing ice and water he measures the temperature of the content of the beaker as a function of time which of the following would correctly represent the result justify your choice यहाँ पर उनने एक student के बारे में बताया है जिसने एक beaker को heat किया है और उसमें ice और water दोनों है अब यहाँ graph दिये हुए है और यह पूछा है कि इन graph में से कौन सबसे सही तरीके से आपको represent कर रहा है कि condition सही दिखाई गई है चलिए देखते हैं सबसे पहले जीरो डिग्री से सीधा 100 डिग्री पे पहुंच गया दीरे दीरे इंक्रीज होता हुआ जब already मेरे पानी में ice पड़ी हुई है तो 0 डिग्री से temperature बढ़ कैसे सकता है हमने तो latent heat of fusion पड़ते नहीं यह पड़ा था 100 से नीचे temperature आई कैसे रहा है जब heat कर रहा है और next देखिए 100 पे पहले जीरो पे पहले constant रहा है और फिर दीरे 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 temperature बढ़ना शुरू हुआ है जो यहां दिया हुआ है ओके तो टाइम के साथ पहले वह सो रहा अब अब अब्विसी चीजी जब आप heat दे रहे हो तो आइस थोड़ी ना सीधा यह temperature को बढ़ने देगी आइस पहले पूरा water में convert होगी फिर temperature बढ़ेगा तो इसलिए पहले हमने constant line दिखाईए वह यह समझा रहा है कि जब तक आइस water में convert नहीं हो गई जब तक 0 degree का 0 degree ही रहा और जैसे ही water बना फिर दीरे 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 तेमपरेचर राइस होने लगा तो यह वाला option D जो है वो बिलकुल सही है और यहां पर यह figure दिया हुआ है na figure 1.1 mention किया है यह हमारे NCRT exemplar में same as it is question okay चलिए answer initially the heat supplied as latent heat of fusion is used up by the ice to melt without raising the temperature therefore first portion of the plot should be straight line as in figure 1.1 D देखिये 1.1 का D यह है D option जो हमने टिक किया है वो सही है okay next however when all the ice has melted further heating will raise the temperature of water gradually as a result plot will show a slanting line towards right that is away from y-axis does the correct representation as no is as shown in figure 1.1 D 1.1 D में बिलकुल सही दिया है पहले straight line फिर एक slanting line जो की उपर की तरफ जा रही है okay चलिए आगे बढ़ते है next question की तरफ fill in the blanks evaporation of a liquid atom temperature leads to a cooling effect है ना evaporation cooling effect करता है हमें पता है at room temperature the forces of attraction between the particles of solid substances I dash then those which exist in the gaseous state room temperature में forces of attraction to solid substances में होते हैं वो मोर जादा होते हैं है ना than those which exist in gaseous state again the arrangement of particles is less ordered in the dash state however there is no order in the dash state the arrangement of particles solids में सबसे अच्छा होता है अगर यहां लिखा है less ordered मतलब थोड़ा सा order कम है तो वह liquid की बात की जा रही होगी तो वह liquid की बात की जा रही होगी however there is no order in the dash state कौनसे state में बिल्कुल भी particles में order नहीं होता है वो होता है gaseous state ओके वो होता है gaseous state तो gaseous state में कहीं से कहीं तक कोई order नहीं होता है particles random गुम रहे क्या order arrangement होगा उसमें है ना next dash is the change of solid state directly to vapor state without going through the dash state कौनसा ऐसा change होता है जो solid state को directly vapor में convert कर देता है okay without going through the liquid state liquid में बिना आये solid सीधा gas बन जाता है okay तो उस process को बोलते है हम लोग sublimation okay इसको हम लोग क्या बोलते है sublimation तो sublimation जो है वो liquid state के मतलब liquid state में जाए बिना solid को सीधा vapor में convert कर देता है next the phenomenon of change of a liquid into the gaseous state at any temperature below its boiling point ठीक है फिनोमेना of change of a liquid liquid का gas बनना किसी भी temperature पे below the boiling point is called evaporation यह तो हमने पढ़ा हुआ था part 3 में पढ़ा था quick revision के है ना चलिए यह हमारे answers हो गए अब match करते हैं जड़ा पहला है cooling ओके अब more या stronger एक ही चीज़े words में difference है ओके यहां वो बोल रहे है solids में ज्यादा है force of attraction gases में का मैं हमने भी वही बोला है more या फिर strong ओके next liquid and gaseous तो देखो liquid and gaseous यह सही है sublimation liquid sublimation liquid यह भी सही है और last है evaporation जो हमारा आखरी वाला है सारे हमारे match हो गए word x stronger और more का उसमें कोई बड़ी बात नहीं है okay next match the physical quantities given in column a to their si units given in column b अब यह चीज़ तो आपको याद करनी पड़ेगी pressure का si unit होता है pascal temperature का si unit होता है kelvin density की si unit होती है kilogram per cubic meter mass की si unit होती है kilogram और volume की si unit होती है cubic metric meter okay so यह हमारे हो गए चलिए अब answer check करते है pressure का pascal बिल्कुल सही okay just a minute बिल्कुल सही temperature का kelvin density का kilogram per cubic meter and mass का kilogram volume का cubic meter बिल्कुल सही हमने यही लिखा था पिछले पिछले वाले में भी यही match किये थे तो हमारा answer सही है next the non si and si units of some physical quantities are given in the column a and b respectively match the units belonging to the same physical quantity कौन सी unit से हम दोनों चीज़ों को दिखाते हैं चलो मैच करते हैं सबसे पहले आता है degree Celsius degree Celsius और Kelvin okay so degree Celsius और Kelvin एक साथ okay हम यहां लिख देते हैं best है हम यहां लिख देते हैं एक में degree Celsius से Kelvin 444 का a centimeter और मीटर ग्राम्स पर सेंटीमीटर क्यूब किलोग्राम पर मीटर क्यूब यह हो गया हमारा C बार और पास्कल और मिलिग्राम और किलोग्राम यह हो गया हमारे matching ओके चलिए चेक करें answer degree Celsius से Kelvin a का 4 यह 1 2 3 4 देखो ए 4 नमबर पर लिखा हुआ है है सेंटीमीटर का मीटर बी का 3 तो a b सेंटीमीटर का मीटर देखें एक मिनिट कहा है b का 3 1 2 3 बी थार्ड नमबर पर देखो मैं यहां लिख भी देता हूं clear करने के लिए 1 2 3 4 और यह 5 आप मैच कर लेते हैं इसको हम लोग सीधा सीधा देखें ओके सेंटीमीटर का मीटर बिलकुल सही है हमारा ओके बी का 3 ओके फिर सी का 5 यह लिखा हुआ है ओके सी का 5 फिर डी का 2 यह डी का 2 हमने लिखा है बार का पास्कल और मिलिग्राम किलोग्राम इका 1 तो इका 1 यह हमारे यह वाला भी ड़न है ओके क्लियर तो यह सारे हमारे आंसर भाई यहां से मैच हो रहे हैं चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स क्वेस्टिन की तरफ osmosis is a special kind of diffusion comment अब देखिए diffusion का मतलब क्या होता है movement हम बोलते हैं diffusion का मतलब होता है movement of particles from higher to lower concentration है ना diffusion का मतलब क्या होता है कोई भी चीज जहां ज्यादा है ज्यादा से वो कम की तरफ जाए इधर से इधर movement होगा ज्यादा से कम की तरफ यह होता है diffusion किसी भी पार्टिकल का movement वह solid हो liquid हो या गैस हो but osmosis क्या होता है osmosis भी movement है but specifically this is movement of solvent particles इसका मतलब सिर्फ और सिर्फ लिक्विड solvent particles from from their higher मतलब जहां solvent ज्यादा है वहां से जहां solvent कम है उसकी तरफ from their higher to their lower concentration from their higher to their lower concentration okay so जहां solvent ज्यादा होता है वहां से कम की तरफ solvent की बात हो रही है याद रखना from their higher to their lower concentration अब यहां पर एक चीज और आइड होगी देखो यह और यह almost same है यहां किसी भी particle की बात हो रही है यहां सिर्फ solvent particles की बात हो रही है और एक और खास चीज जो osmosis में लगती है that is through semi permeable through semi permeable membrane यह आप लोग bio में पढ़ेंगे जो fundamental unit of life cell जो chapter उसमें अलग अलग तरह की membranes सबसे पहले होती है permeable फिर semi permeable एक selectively permeable और एक impermeable यह सारी membranes होती है permeable जो हर चीज को अलाव करें खुद के थूरू मतलब एक membrane है वह यहां से वहां जाना हर चीज को अलाव कर रही है permeable semi permeable का मतलब होता है कि पार्टिकल साइस के हिसाब से अगर इतना बड़ा pour है मेरी membrane पर तो इतना बड़ा पोर है आप जो इस से चोटे चीज यह जाएंगी इस बड़ी चीज तो जा नी पाएंगी अब यह पास नहीं हो सकता यह पास नहीं हो requirement बोडी की requirement है या किसी भी चीज की requirement है कि उदर जाना है तो वो membrane allow करेगी उस चीज को यहां से वहां जाना this is selectively permeable membrane okay and impermeable मतलब जो किसी चीज को allow ना करें यहां से वहां जाना एक जगह से दूसरी जगह जाना okay तो यहां हमने पढ़ाए through semi permeable membrane अब osmosis में solvent particles का movement होता है through semi permeable membrane और diffusion में कोई membrane की ज़रत नहीं है और यहां पर सारे particles का movement होता है तो हम बोलते हैं osmosis में भी movement हो रहा है particles का सिर्फ solvent particles का हो रहा है यहां किसी भी particle का हो सकता है बात ठीक है बट यहां through semi permeable membrane हो रहा है और diffusion में ऐसा नहीं हो रहा, इसलिए हम लोग बोलते हैं कि Osmosis एक special kind of diffusion है, जो semi-permeable membrane के through होता है ओके, चलिए, आगे The spontaneous mixing of particles of a solid or a gaseous solute when added or passed through a solvent to form a homogeneous mixture is called diffusion, इसको diffusion बोलते हैं just as the term is used for the spontaneous mixing of two or more gases to form homogeneous mixture spontaneous mixture mixing होती है ना जो gases की उनको diffusion बोलते हैं, spontaneous का मतलब होता है, automatic अपने आप mixing हो जाना आराम से However, when the solution of a substance in a solvent is separated from the pure solvent or a less concentrated solution is separated from a more concentrated solution by a semi-permeable membrane okay, net spontaneous flow of the solvent molecules from the solvent to the solution or from less concentrated solution to a more concentrated solution through the semi-permeable membrane occurs यह osmosis है अब यह हो क्या रहा है, एक बार और देखना मैं अब यही सेम चीज़े जो पूरा समझाया है, वही सारी चीज़े हैं बस बना के दिखा रहा हूं कि यह semi-permeable membrane है यहाँ पर चलो हमने water ले लिया यह water के particles हैं, ओके अब देखो यह water के particles हैं कितने हैं? चार, चार, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा तेरा, चाउदा, पंदरा, सोला, सित्रा, अठरा अठरा particles है water के, यहाँ पर भी हम उतनी बना लेते हैं ओके, water particles दोनों जगा बरा बने, अब यहाँ देखो, यहाँ पर यह solute के particles है, solute मतला बगर मैने कुछ मिलाया हुआ है उसमें तो यह solute के particles हैं, है न, नमा किया शकर कुछ मिला दी है और यहाँ पर भी solute है बगर इतना ही है, अब देखो solute कहाँ जादा है this is A side, this is B side, जहाँ solute जादा होता है, उसको हम लोग बोलते हैं concentrated, उसको हम लोग बोलते हैं concentrated, ओके, और जहाँ solute कम होता है उसको हम लोग बोलते हैं dilute, या फिर less concentrated, तो अब एक बार खुच सोचो एक बार खुश्चोचों पानी और यहां कम ऐं स्वाइब जयाता कैसे एक करीब यह 8 आप नो यहां सोपने के लिए संजाना चाहारा हूं को यह जदा पानी है यहां कम पानी है solute के भी comparison में देखो तो movement of particles इधर से इधर की तरफ हो जाएगा मतलब from less concentrated to more concentrated जहां पानी जादा है वहां से जहां पानी कम है उसकी तरफ so from B to A the movement of water will take place this is osmosis okay चलिए आगे बढ़ते हैं this is called osmosis does osmosis may be regarded as a special case of diffusion which occurs only when the solution of a substance in a solvent and the pure solvent or two solutions of different concentrations of a substance in the same solvent are separated by a semi permeable membrane such as parchment paper or vegetable and animal membrane vegetable animal key membranes bhi semi permeable membranes होती है okay pig bladder जो pig का bladder होता है उसकी membrane bhi semi permeable membrane होती है okay and which are found under outer skin of animals and plants animals or plants की जो outer skin में मिलने वाली membrane है वो भी semi permeable होती है यहां से आप semi permeable membranes निकाल सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं towards next question classify the following into osmosis or diffusion swelling up of a raisin on keeping in water पानी में आपने raisin रख दिया वो raisin फूल गया क्यों फूल गया उसमें पानी बढ़ गया movement of पानी यह solvent particles is called osmosis तो यह osmosis हो गया यह हो गया osmosis next spreading of virus on sneezing अगर मैं छीप मारूं तो virus जो निकल के हवा में फैला है intermixing of particle कहां है कोई membrane नहीं है बीच में इसको बोलेंगे diffusion ओके फिर next earthworms dying on coming in contact with common salt common salt के contact में आते ही earthworms मरने लगते हैं क्यों क्योंकि earthworm की जो body होती है उसमें पानी होता है अगर आप उसके body के surface पे नमक डाल दो तो क्या होगा जितना पानी होता है उसकी body में वह निकल निकल के बाहर आ जाता है नमक के पास क्योंकि बाहर नमक बढ़ गया osmosis तो जो पानी बाहर निकल के आ रहा है न जैसे osmosis हुआ movement of particles from the higher water particles from the higher to their lower concentration अगर इसमें से पानी बाहर जा रहा है किसी भी सेल से पानी बाहर जा रहा है तो उसको बोलते हैं exosmosis और अगर किसी सेल के अंदर पानी आ रहा है और सेल स्वेल हो रहा है तो उसको बोलते हैं endosmosis यह बायू में आप लोग यह चीज़ पढ़ेंगे तो यहाँ देखो क्या हो रहा है अर्थवाम जो है वह मर रहा है क्योंकि उसकी उपर मैंने नमक डाल दिया ओके अब यह जो मैंने नमक डाला है इसमें पानी निकल निकल के अर्थवाम की बाड़ी से बाहर आ जाएगा और वह मर जाएगा तो प्रोसेस कौन सी हो रही है ऑस्मॉसिस हो रही है एक्च्वल में ओके फिर नेक्स्ट shrinking of grapes kept in thick sugar syrup grapes का सिकुड जाना अगर आप उसको चाशनी में डाल दो तो क्या होगा grapes सिकुड जाएंगे grapes का पूरा पानी निकल के चाशनी में चला जाएगा क्योंकि चाशनी में शुगर बहुत है इतनी grape में यह जितनी चाशनी में है ओके तो ग्रेप का पानी निकल के बाहर आ जाएगा श्रिंक हो जाएगा ग्रेप this is osmosis ओके देन नेक्स्ट preserving pickles and salt अचार को नमक डाल के preserve करना नमक डाल रहे हो मतलब फिर osmosis क्योंकि अचार भी तो भाई living system है वो भी तो आम केरी से बना हुआ है केरी एक living system है ओके था तो यहाँ पर क्या हो जाएगा preserving pickles and salt अब यहाँ पर पता है नमक क्यों डाला जाता है ताकि कभी bacteria वगेरा की अगर उसमें growth हो जाए तो इतना नमक के presence में जैसी bacteria आएगा उसका पूरा पानी निकल के अचार में बाहर आ जाएगा और वो श्रिंक हो जाएगा बेक् mixing of particles okay aquatic animals using oxygen dissolved in water during respiration oxygen dissolved water में उसका exchange हो रहा है हमारी body में कैसे हो रहा है diffusion की process के तुरू okay क्योंकि air ना air का diffusion हो रहा है water particles नहीं जा रहे हैं फिश के अंदर fish air को ले रही है तो air का movement जो होता है वो diffusion होता है क्योंकि osmosis का movement सिर्फ और सिर्फ पानी के particles में होता है तो okay पहला है osmosis फिर diffusion फिर osmosis फिर osmosis फिर diffusion फिर diffusion चलिए answer check करते हैं एक बार हम अपना okay देखिये osmosis osmosis फिर diffusion फिर osmosis फिर osmosis फिर osmosis फिर osmosis फिर osmosis फिर diffusion फिर d illegally okay तो देखिये हमारे वही answers है जो हमारी answer की में दिये हुए हैं चलिए आगे बढ़ते हैं हैं वाटर एज आइस आइस हाज अ कूलिंग इफेक्ट वेराज वाटर स्टीम में कॉस्ट सीवियर बर्न एक्स्प्लें दीज ऑब्जवेशन भाई आई जो है वह ठंडक देती है और स्टीम जो है वह ठंडक नहीं वह जला देती ऐसा क्यूं होता है है चलिए देखते हैं सबसे पहले हमने लिया वाटर वाटर के बाद आतना यह काम करते हैं रुखे सीधा पहले वाटर में आ इस फिर उससे आया व्याटर फिर उससे आया वेपर वाटर वेपर है abbiamo अब देखो ice से water बनने की process क्या होती है जब कोई भी जो हमारा ice है वो latent heat of fusion को absorb करेगी latent heat of fusion को absorb करके वो water बन जाएगी मतलब उसने पहली बार heat को absorb किया water से vapor बनने पे latent heat of vaporization को absorb करेगा ओके so तब जाके वो vapor बनेगा अब आप देखिए ice से water बनना water से vapor बनना इसका मतलब ice के पास अभी कोई energy नहीं है अभी वो energy लेगी मतलब heat को लेगी तब वो water बनेगी तो यहाँ पे energy जो है वो कैसी है less energy कम है अगर हम vapor की बात करें तो vapor तक कहुँचने में पहले यहाँ energy absorb हो गई फिर यहाँ energy absorb हो गई तब जाके वो vapor बनाए तो vapor में energy कैसी है energy high है ओके तो water में energy कम है vapor में energy जादा है अब आप खुद देखो मेरा हाथ है तो मेरे हाथ से कम energy है ice की तो ice को आप जैसी रखोगे मेरे हाथ में energy जादा है हमने यह पढ़ाए कि energy हमेशा जहाँ जादा होती है वहाँ से कम की तरफ flow करती है तो मेरे हाथ पे energy जो है इस time पे अगर मैं उस पे ice लगाऊंगा ठीक है यह मैंने कहा किया ice लगाया तो ice में energy कम है मेरे हाथ पे जादा है तो energy का flow मेरे हाथ से ice की तरफ होगा मतलब ice जो है वो heat को absorb करेगी मेरे हाथ से और मेरे हाथ ठंडा हो जाएगा इसलिए ice ठंड़क देती है वहीं पे अगर हम बात करें यह मेरा हाथ है और मेरे हाथ पे अगर steam पढ़ रही है तो मैंने तो अभी यह बोला कि steam में energy जादा है मेरे हाथ के जो body में मेरे body के energy उससे भी जादा energy steam में तो steam में energy जादा होने के कारण जो energy है वो steam से मेरे हाथ पे आएगी वो steam से मेरे हाथ पे आएगी क्योंकि energy का flow हमेशा जादा से कम की तरफ होता है तो मेरे हाथ पर जो energy आएगी वो मेरे हाथ को जला देगी इसलिए steam जलाती है और ice ठंडग देती है ओके चलिए अब answer देखते है when ice at 0 degree celsius melts to form water at 0 degree celsius it absorbs heat energy equal to the latent heat of fusion from the surrounding ओके दस ice at 0 degree celsius has less heat energy than water at 0 degree celsius यह वही same चीज है कि ice में energy कम है water में तो फिर भी जादा है and hence ice is more effective in cooling than water at the same temperature next on the other hand when water at 100 degree celsius is converted into steam it absorbs energy equal to latent heat of vaporization thus steam at 100 degree celsius has more heat energy than water at 100 degree celsius steam के पास energy जादा है पानी के पास कम है क्योंकि पानी ने अभी latent heat of vaporization अबसर्ब नहीं किया है पर steam जो बनी है उसके particles में latent heat of vaporization भी है and hence steam produces more severe burns than boiling water उबलते पानी से जादा बुरा जलाती है steam और पानी से जादा अच्छा ठंडा करती है ice बले ही दोनों same temperature है तो भी ओके चलिए आगे बढ़ते है Ika was making tea in a kettle suddenly she felt intense heat from the puff of steam gushing out of the spout of the kettle spout of the kettle का मतलब क्या होता है जो kettle के ऐसा वो जो mouth होता है जहां से steam निकल रही होती है ओके यह kettle है ठीक है यह उसका ढक्कन है और यह kettle है यह उसका spout है यहां से steam बाहर निकल रही है okay she wondered whether the temperature of the steam was higher than that of the water boiling in the kettle kettle के अंदर जो पानी बॉइल हो रहा है उससे जादा heat जो थी वो steam में थी comment same वही explanation जो भी हमने पढ़ा water ने latent heat of vaporization को absorb नहीं किया है बढ़ जो steam निकल रही है यह वो पानी से बनी steam है जिसने latent heat of vaporization को absorb कर लिया है तो इसमें जादा energy है क्योंकि इसमें latent heat of vaporization भी है यह latent heat of vaporization नहीं है इसलिए steam जादा तेज जलाती है पानी उतना नहीं लगेगा okay तो इसका answer देखते है when ice at 0 degree Celsius melts to form water at 0 degree Celsius it absorbs heat energy equal to the latent heat of fusion यह वही same है on the water on the other hand when water at 0 degree Celsius is converted into steam यह हमारा मतलब का answer है यह हमारा main point है जो हमें चाहिए okay it absorbs energy equal to latent heat of vaporization thus steam at 100 degree Celsius has more heat energy than water at 100 degree Celsius and hence steam produces more severe burns than boiling water दोनों का एक ही तरह का answer होगा पिसले वाले में तो उनने simple explanation मांगा था और यहां reason मांगा है तो यही तो reason है उसका की 100 degree पर जो पानी है उससे जादा तेस्ट और 100 degree की steam जलाएगी क्यों? क्योंकि steam में latent heat of vaporization भी absorbed है so this point is to be like explained in this particular question okay चलिए आगे बढ़ते है a glass tumbler containing hot water is kept in the freezer compartment of a refrigerator if you could measure the temperature of the content of the tumbler which of the following graphs would correctly represent the change in its temperature as a function of time चलिए देखते हैं एक में गरम पानी है और गरम पानी के बाद वो सीधा उसको हमने freeze किया है तो यह गरम पानी है गरम पानी के बाद थोड़ा constant हुआ temperature फिर और नीचे गिरा ठीक है यहां पर सीधा सीधा नीचे गिर गया यहां पर नीचे गिरके फिर constant हो गया और यहां पर कम होने के बाद फिर से बढ़ गया देखो यहां पर जो मुझे ऐसा है लग रहा है कि यह वाला जो हमारा graph A है यह सही होना चाहिए क्यों क्योंकि temperature गिरना शुरू हुआ फिर वही सेम चीज़ अब वाटर से जब आइस बनेगी तो जब तक पूरी आइस नहीं बन जाती जब तक जो तेमपरेचर है वह जीरो डिगरी पर मेंटेंड रहेगा तो यहां पर टेमपरेचर कॉंस्टेंट हो गया अब फिर दीर दीर वापिस गिरा क्योंकि अब यहां पूरा वाटर जो था वो मेरा आइस बन गया अब दीर दीर फर्द टेमपरेचर नीचे गिरना शुरू होगा तो यह जो है वह सही तरीके से एक स्प्लें कर रहा है एक कॉंसिस्टेंटी रहेगी न जब एक स्टेट से दूसरे स्टेट में चेंज आता है okay so let's see the answer when a glass tumbler containing hot water is placed in the freezer compartment of a refrigerator the temperature of a water gradually starts decreasing with time till the temperature falls to zero degree Celsius as a result the initial plot between the temperature and the time slants away from the y-axis on further cooling water at zero degree Celsius loses heat equal to the latent heat of fusion till entire water freezes to form ice at zero degree Celsius during this change of state from liquid water at zero degree Celsius to solidize at zero degree Celsius the temperature remains constant यही चीज़ एक्स्पेरेचर कॉंस्टें रहेगा जब तक पूरा पानी आइस नहीं बन जाता तो हमारा करेक्ट आंसर कॉंसा हुआ देखिये यहाँ पे दिखारे यह consistency तो option a हमारा करेक्ट होगा जो कि अभी आपको explain किया and hence this portion of the curve lies parallel to x-axis on still further cooling the temperature of ice slowly falls with time and the curve starts slanting away from the y-axis as shown in the figure 1.2a thus correct option is as shown in figure 1.2a यह वही reading करी है जो हमने अभी explain किया था आपको is question का answer okay चलिए next question look at the figure 1.3 and suggest in which of the vessels a b c or d the rate of evaporation will be the highest इन में से a b c or d में से rate of evaporation सबसे ज़्यादा किसमें होगा और क्यूं होगा चलिए देखते हैं a b और c में c पे सबसे ज़्यादा evaporation होगा देखिए क्यों a में surface area ज़्यादा है बढ़िया चीज बी में surface area कम है इसको तो आप reject कर दो सीधा सीधा अब उसके बादा है c c में देखो surface area भी ज़्यादा है और साथ में fan भी चल रहा है तो wind speed भी आ रही है surface area भी जादा है यह दोनों चीजें मिलके evaporation तेज करेंगी और डी में दोदे को धक्का नी बंद कर दिया है तो डी को तो आप समझ लो यह गया यह वाला सही है क्योंकि fan भी चल रहा है और यह वाला भी गया क्योंकि surface area बट फैन साथ में नहीं तो सबसे तेज होगा c में एक तो wind speed और surface area दोनों चीजें c को support कर रहे हैं let's check rate of evaporation increases with one larger surface area of the liquid undergoing evaporation second point with increasing speed of the wind therefore rate of evaporation will be highest as shown in figure 1.3 c यह रहा 1.3 का c इसमें सबसे जादा होगा ओके चली यहाँ पे हमारा question यह वारा 21 भी complete होता है exemplar के order में यह complete होता है okay conversion of solid to vapor is called sublimation solid से vapor बनने में sublimation होता है name the term used to denote the conversion of vapor to solid vapor से solid बनना क्या होता है deposition ncrt में हमने part 3 में यह चीज देखी थी जो ncrt का हमारे exemplar का quick revision था उसमें part 3 में deposition दिया हुआ है conversion of solid state to liquid state is called fusion what is meant by latent heat of fusion latent heat of fusion का मतलब क्या है हमने definition पड़ी थी the amount of heat required to convert 1 kg of solid completely into liquid at atmospheric pressure and at boil at melting point of a solid ठीक है तो melting point पे atmospheric pressure पे 1 kg solid का पूरी तरीके से liquid में convert हो जाना कितनी heat उसमें required है इसको ही बोलते है latent heat of fusion और यह हमने quick revision में पड़ा है ओके चलिए आन से देखते हैं देखें direct conversion of vapors to solid अब यहाँ vapors to solid is called deposition इसको हम लोग deposition बोलते हैं क्योंकि vapors अब solid में जम रहे हैं उने deposition बोला जाता है and latent heat of fusion is the heat energy required to melt 1 kg of a solid at its melting point to liquid at the same temperature under one atmosphere under one atmospheric pressure वो जो उसका same temperature की जगा हम यह बोल सकते हैं same temperature की जगा हम यह बोल सकते हैं कि at its melting point okay so यह हमारे latent heat of fusion की definition हो गई चलिए तो इसी के साथ हमारे exemplar के short answer type questions भी chapter 1 के complete होते हैं magnet brains kindergarten से लेके 12th class तक NCRTC BSE state boards NTSC Olympiad इन सब के video lectures आपको 100% free में available कराते हैं magnet brains पे 2 या 3 videos देखने के बाद आपको कोई भी subscription नहीं लेना पड़ता नहीं कोई दूसरी fees पे करनी पड़ती हैं यहां सारी चीज़ें free हैं वो भी quality content quality teachers के साथ so आपको video को like करना है channel को subscribe करना है और इसे share करना है अपने दोस्तों के साथ peer group के साथ relatives के साथ siblings के साथ so that together we can improve the quality of education thank you उत्सक्वेश़ के साथ रोग don